हेलो एडिवन कैसे हैं आप सब आपका सबका हमारे यूटूब चैनल कपूर SS2 में स्वागत है आज मैं जो व्लोग बनाने जा रही हूँ वो बहुत स्पेशल है आज हम आपको करवाएंगे शॉपिंग और शॉपिंग मैं ऐसी मार्केट के दिखा रही हूँ जहाँ पे आपको कम पैसे में आप अपने घर को कैसे सजा सकते हैं वो दिखाऊंगी जो कि हर लेडी को पसंद है तो आने वाली है दिवाली और बहुत सारे फेस्टिवल आने वाले है तो हम करेंगे दिवाली की और फेस्टिवल की तियारी छुटी-छुटी चीजों से घर को सजाने की और कम पैसे में ठीके जी तो चलते हैं आपको दिखाती हैं कैसे करेंगे हम शॉपिंग भी हम घर को सजाने लगते ह। तो घर की शिरूरत होती है मुख्य दवार से। मुख्य दवार पर एक अच्छा सा पायदन हो तो जो भी घर में गेस्त आती हो उसका वेलकम पिंचे से होता है। तो जिस मार्केट में जा रही हूं, महां पाइदन बहुत अच्छ होते हैं, और पाइदन हमें बाथरूम के बाहर भी चाहिए, डोर के दर्वाजे के मुख्य द्वार के सामने भी चाहिए, और पूरे घर में पाइदन के रिकार्मेंट तो रहती है, बैट के साइड में भी पाइदन अलग होते हैं, बाथरूम वाले अलग होते हैं, मेन एंटरेंस के आगे अलग होते हैं, तो कई तरह के हम पाइदन देखेंगे, और कुछ कपड़ा लेंगे, स्टफ लेंगे, जिससे हम कुछ घर की चीजों के कवर बनाएंगे, तो जिस मार्केट में मैं जा रही से 6-7 km दूर है और यह market बहुत cheap and best है पर आपको patience से अच्छी जगा में अच्छी चीज को दूनना पड़ेगा कत्र market से जैसे आपको पता चल रहा है वहां पे कत्रे मिलती है कत्रे ऐसी मिलती है काफी लोग अपनी factory के लिए महां से कत्र लेके जाते हैं जिससे वो अपनी machine वगयरा सफाई करते हैं तो उसके साथ साथ अब वहां पे बहुत अच्छी अच्छी शॉप्स भी खुल गई हैं जिसमें सूर्स और western dresses जीन्स टी शिर्ट हर तरह के कपड़े और furnishing लीलन का समान बहुत मिलता बैट शेट बैट कवर सब मिलता है तो हमको क्या चाहिए हमको वहां पे ढूंडना पड़ेगा तो हम ढूंडेंगे और बताएंगे आपको बहुत ही स्रस्ती सी शॉप्पिंग करके ठीके जी तो चलते हैं अभी हमें यहां से 20 मिनिट लगेंगे और हम रेडी हैं बैग हमने उठा लिया और अंकल अब भी रेडी हैं आज चलते हैं मार्केट में हम होके रेडी अब हम अपना हुठाते हैं सरकवच हेलमेट तो मैं रेडी हो गई हूं अच्छे से मास पहल लिया है है हलमेट पहल लिया है क्योंकि अभी खत्रा टला नहीं है और जरसा भी ध्यान खटा नजर हटी जारी है और ऐसी जगह जारे है ज्याद फोड़ी बीड होती है खुब साइड लेडिस आई होंगी वहां पर तो हमें अपना ध्यान खुद रखना है ठीके जी ठीके कपूल जी ओके चलो जी चले सबींग तो छोटी शोपिंग हो बड़ी शोपिंग हो लेडिस को मज़ए बा मार्क हो जाती है मैं सकते हैं जब बिषक हमें एसी हावा नहीं मरती आहां इतना पैसे के बच्टत होती है कि हर ओरत चाहती है कि सेस्ट मनी कम पैसे में बहुत सारी चीज़ें हम ले सके हैं तो हर लेडिग को डिये कि Hearts के और समय चाहिए होता है तो हम आज पुसी का अनंद उठाएंगे थोड़ा सा प्रशानी होगी पर प्रशानी के पीछी मज़ा भी आएगा ठीक है जी यह आज मैं एक ऐसी शॉप में आई हूँ जहां आपको खस्तरा की विराइटी में लेगी यह देखो बैग किता सुंदर है यह बैग है यह फॉफ है अधाउ यह कमे ल heat शानी है और यह मेरे फेवरेट बैग मैंने इनके पास शेए बहुत बैग लिया हूं भाहत बैग टिस्ट को ऀλι कि लिए बहुत अच्छी हैं बहुत मजबूत वैग कि अरि थिक्त करने के लिए अबत अच्छा मॉजबूत बैग है अ कर यह प अच्छा डाई सो के दो पर देड़ सो के दो कर देखो कितने सुन्दर सुन्दर कलर है नहीं मैं इसको इस्तुमाल कर चुकी हूं बहुत मजबूर बढ़िया मेगा इसलिए मैं अब पुर्ट आ रही हूं यह है मुगाउपुरी की कतर मार्केट और यह कितने का सेट है अच्छा सो के एक सेट है कितना बढ़िया सेट है फ्रेज में रखने के लिए समान बहुत सस्ती अच्छी बढ़िया है इन दुकानों के नंबर मेंशन होते हैं उपर इसमें तो नहीं है और यहां पर आपको बहुत सारी असी चीज़े मिल जाएंगे आपको दुकान क्या नंबर है एक सुपंद्रा नंबर दुकान पर आओ और ऐसे बैग मैं तो ले चुकी अब आप भी ले लो देखो आज मैं आयू इनकी शौप पर कह ना में आपका मितलेश देखो कैसे सासरी नहीं किती खुश लग रही है गर्मी में भीड़ की इनने न वाली के टिशू के कटन लेके जाती हैं बहुत प्यारे होते हैं पर अभी इन्होंने कुड़्कियां रखी है आप आओ किता पूल कलर रही है कितने का यह है अच्छा बहुत सुन्दर विराइटी है अच्छे में यह देख यह भी जो बैक की शॉप दिखाईए साथ में इनकी शॉप है बहुत पुरानी शॉप है इनकी बहुत बढ़ी है इनके पास इसा नई शूट पहन के सपने भी इच्छा आएगा में पतर मार्तिट में मौं बॉल कौरी में मार्तिट है यहां यह बाबा बैठे़ा है हांम पिछले साल वह यहांसे पैदन लेगे ले और हम हर दीवाली पर पाइदन लेके जाते है तो यहां के कशी है हर तरह के पायदा में और में यहां से बाइदन भी है जो कमरे के बीच में छोटी दरी बिचाते हैं और काट्पेट पुछाते हैं वह भी है और बहुत ही रीजिनेबल गेते हैं अग्वाबब बहुत टाइम से यहां बैठे हैं सीधी इनी की दुकान पर आती हूँ में परशंद करना है अपने बच्हों के इनको पदाती है अमने लिया है और वैंट यह क्या बोलते हैं और ये है 100 रुपीज का ठीक है जी और ये मैंने 100 का लिया है दो लिये है ऐसे और ये मैंने खुब बड़ा सा दरी टाइप लिया है एक और ये है सिरफ 200 रुपीज का है ना किता प्यारा लग रहे है ये मैंने बात्रों के लिए मैट लिये है छोटे छोटे ये 50 रुपीज के यह 50 रुपीज का है यह टावल टाइप है पहर अच्छे से पोच जाते है और दूल भी जाता है तो यह सस्ते भी है और बढ़िया भी है और यह डोर मैट मैंने वेलकम वाली लिए है 100-100 रुपीज के दो और यह उल्टा हो गया वेलकम यूज मी तो यह है डोर मैट बाहर के दर्वाजे पे रखने के लिए और सबसे बड़ी बात है यह दूसरी तरफ से ऐसे प्लास्टिक के हैं स्लिपरी ने रहेंगे और जूते चपल अच्छे से साफ होंगे और यह सिरफ 100 रुपीज का एक है तो है ना बढ़िया आज हमारी दिवाली की शॉपिंग शुरू हो कि अज है तो मै ने सिरफ मैं पैड की शॉपिंग किये और डिवाली की उसके बारे में ऱ्हा जूरूर में अपको जूरूर बताएंगे तो आज यह मेक की शॉपिंग कैसे लगी आपको जुरूर बताना और हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना थैंक यू